नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे मिथुन लगन के अंदर मंगल की जो महादशा होगी, अंतर्दशा होगी, प्रत्यंतर दशा होगी, उसके आपको किस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे, कैसे रिजल्ट देंगे मंगल देव मिथुन लगन के अंदर, कैसे इफेक्ट्स होंगे मंगल के, यही मैं आपको बताने जा रहा हूं सरल तरीके से, कम शब्दों में। जो लोग मिथुन लगन के हैं अथवा jyotish सीखना चाहते हो तो उनके लिए ये वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो चर्चा करते हैं। देखिए, मिथुन लगन पहले भाव में तीन, लगन में तीन, तो समझ लीजिए मिथुन लगन की ये कुंडली हुई। अब आप समझ लीजिए मिथुन लगन के जो स्वामी होते हैं बुधदेव होते हैं, तो कुंडली के जो मालिक हैं वो बुधदेव हैं। और चर्चा कर रहे हैं हम मंगल की कि बारह भाव में मंगल कैसा रिजल्ट देंगे। तो बुधदेव और मंगलदेव में आपस में मित्रता नहीं होती। अब आप देखिए मिथुन लगन के अंदर मंगल को कौन से दो भाव देते हैं, वो किस कौन से भाव को कंट्रोल कर रहे हैं। तो देखिए मंगल की दो राशि होती है, मेष और वृश्चिक। छठा, आठवां, बारहवां ये त्रिक भाव होते हैं, ऑब्स्टेकल्स, हानि, कष्ट को दर्शाते हैं। और जो ग्यारहवां भाव है, है तो ये लाभ, पर केंद्र त्रिकोण का ना मिलके और लग्नेश के मित्र ना होके, तो मिथुन लगन के अंदर मंगल मारक बनते हैं। मारक, वो जहां बैठेंगे, जहां दृष्टि देंगे, अपना खराब फल ही देंगे। हालांकि कुछ जगह पे वो अपने थोड़े बहुत सकारात्मक फल देंगे, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो देखिए अगर लगन में मंगल है तो अगर मैं बात करूं कि कहां कहां पे वो अपना पॉजिटिव फल देंगे, तो लगन में अगर मंगल है तो यहाँ पे वो अपना परिणाम अच्छा नहीं देंगे। दूसरे भाव में वो नीच के हो जाते हैं तो बिल्कुल प्रभाव अच्छा नहीं देंगे। वो हर भाव में वो कैसा परिणाम देंगे वो भी मैं बताने जा रहा हूं, पर मुख्य तौर से मुख्य तौर पे बताने जा रहा हूं कहां वो अच्छा फल देंगे कहां नहीं। तो तीसरे भाव में मित्र राशि में है पर अच्छा फल नहीं देंगे, क्योंकि तीसरा भाव फिजूल की टेंशन दर्शाता। चौथे भाव में अपनी मित्र राशि में न होने के कारण और मार्केश होने के कारण अच्छा फल नहीं देंगे। त्रिकोण में भी अच्छा फल नहीं देंगे। छठे भाव में बिल्कुल अच्छा नहीं फलेंगे। सिर्फ एक कंडीशन में अगर विपरीत राजयोग बना रहे हैं और लग्नेश की अच्छी कंडीशन है तो यहाँ पे मंगल अच्छा फल देंगे। धनु राशि में अपने मित्र राशि में होने के कारण भी ज्यादातर अपने नकारात्मक फल देंगे, कुछ शुभ फल भी देंगे पर ज्यादातर नकारात्मक फल। और आठवें भाव में ऊंच के होने के कारण भी फायदा नहीं देंगे, क्योंकि आठवां भाव सबसे खराब भाव माना जाता है। भाग्य भाव में भी वो अपना अच्छा फल नहीं देंगे, मित्र राशि में नहीं है। बारहवें भाव में, माफ कीजिए दसवें भाव में मित्र राशि में होने के कारण और यहाँ पे वो दगबली माने जाते हैं, तो दस माफ कीजिए लाभेश का दसमेश में होना, दसम भाव में होना और मित्र राशि में होना अच्छा माना गया है। और यहाँ पे मंगल दिग्बली भी होते हैं।
तो दसवें भाव में फिर भी ज्यादातर अपने सकारात्मक फल देंगे। और अपनी खुद की राशि में लाभ भाव में बैठ के मंगल ग्यारहवें भाव में भी अच्छा फल देंगे, बारहवें भाव में भी हानि को दर्शाएंगे, अच्छा फल नहीं देंगे। तो आप समझ लीजिए किस किस भाव में वो अच्छा फल देंगे, किस किस भाव पे वो खराब फल देंगे। अगर लगन में बैठेंगे तो जातक को पहले भाव में बैठ के मांगलिक बनाएंगे, क्रोधी स्वभाव बनाएंगे। अब किस किस कंट्रोल कर रहे हैं मंगलदेव, तो ग्यारहवें भाव को और छठे भाव को। तो कर्जा, मानसिक रूप से परेशान, सेहत को लेके गड़बड़, लाभ में हानि को दर्शाएंगे। हालांकि लगन में बैठे हैं तो नकारात्मक फल में कमी जरूर होगी केंद्र में बैठने के कारण। दूसरे भाव में बैठे हैं, यहाँ पे वो नीच के हो जाते हैं। तो मार्केश इस कुंडली के अंदर मारक होने के बाद बैठे हुए हैं दूसरे भाव में, जहां के वो नीच के हो गए, तो इस कुंडली के अंदर सब, सबसे खराब फल देंगे वो दूसरे भाव में। तो कैसा फल? कुटुंब से मतभेद, धन का अभाव, मानसिक रूप से परेशानी, प्रोफेशन में दिक्कत, बिजनेस में खराब, लाभ में हानि, ऑब्स्टेकल्स क्रिएट होगी। तीसरे भाव में भी पराक्रम को दर्शाएंगे, बहुत परिश्रम के बाद भी जातक को फायदा नहीं होगा। फिजूल की टेंशन, छोटे भाई बहनों से भी दिक्कत हो सकती है। चौथे भाव में, में बैठ के माता के साथ मन मुटाव, साथ ही चौथे भाव में बैठ के भी मंगल मांगलिक दोष बनाएंगे, सुख में थोड़ी कमी कर देंगे। हालांकि मंगल पे अगर गुरु की दृष्टि हुई तो चौथे भाव में भूमि का, वाहन का योग जरूर बनता है। पांचवें भाव में क्योंकि त्रिकोण में बैठे हैं पर मारक है, तो अपने नकारात्मक फल में कमी जरूर कर देंगे, पर फिर भी संतान को लेकर थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लाभ में भी दिक्कत हो सकती है। अगर यहाँ पे शुक्र अच्छी कंडीशन में हुए तो मंगल थोड़ा संतान से रिलेटेड जातक को फायदा देगा, आकस्मिक धन के योग भी बना देगा। छठे भाव में मंगल खराब फल देंगे अगर लग्नेश मजबूत नहीं है। अगर लग्नेश मजबूत है तो जातक को विपरीत राजयोग बनाएंगे। मंगल की दशा अंतर्दशा के अंदर संघर्ष करने के बाद जातक को फायदा होगा। सातवें भाव में भी मंगल है तो मांगलिक योग बनाते हैं, तो कुंडली मिलान करके ही शादी करिएगा। आठवें भाव में मंगल ऊंच के हैं पर ऑब्स्टेकल्स क्रिएट करेंगे, लाभ में हानि और एक के बाद एक जातक को दिक्कत मिलेगी। पर अगर लग्नेश बली तो यहाँ पे भी जातक को विपरीत राजयोग मिलेगा, संघर्ष के बाद जातक को फायदा होगा। अभी मैं मोटे तौर पे बता रहा हूँ, डेप्थ में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। भाग्य भाव में अगर मंगल है तो यहाँ पे वो भाग्य की हानि करेंगे और लाभ में भी कमी कर देंगे, ऑब्स्टेकल्स जरूर क्रिएट होगी। पर अगर यहाँ पे शनि की बहुत अच्छी पोजीशन है तो थोड़ा भाग्य का साथ होगा और मंगल की दशा अंतर्दशा के अंदर भूमि, मकान और लाभ में बढ़ोतरी हो जाएगी। दसवें भाव में मंगल पुलिस में जाने का योग बनाएगा, प्रशासनिक सेना में भी जा सकता है व्यक्ति। गुरु अगर अच्छा हुआ तो जातक को बहुत फायदा होगा। ग्यारहवें भाव में मंगल अपनी खुद की राशि के अंदर थोड़ा सेहत में तो ऊपर नीचे जरूर करेगा, पर लाभ में जातक को फायदा होगा। मंगल की दशा अंतर्दशा के अंदर बड़े भाई बहनों का सहयोग और जातक को भूमि वाहन का भी योग जरूर बनेगा। ग्यारहवें भाव में मानसिक रूप से तनाव करेगा, मेडिकल चीजों पे खर्चा करेगा, पेट को लेकर दिक्कत करेगा और जहां मंगल की दशा वहीं वहीं पे भी खराबी, यानी पहले दशा जो जाएगी मंगल को तीसरे भाव में परिश्रम, छोटे भाई बहनों से दिक्कत, साथ ही साथ लाभ में दिक्कत, ऑब्स्टेकल्स, गुप्त शत्रु, कोर्ट कचहरी तक भी जाने का योग बनाता है, मानसिक रूप से परेशान और बहुत हताश निराश करता है। तो अब आप समझ गए बारह भाव में मंगल किस तरह के परिणाम देंगे। इस लगन के अंदर, मिथुन लगन के अंदर मंगल क्योंकि अच्छे भाव नहीं मिले तो ज्यादातर वो अपना नकारात्मक फल ही देंगे, पर फिर भी जहां जहां वो थोड़ा बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स देंगे वो मैंने आपको बताने बताया। अब वो अपना सकारात्मक फल किस स्टेज में देंगे, कितनी परसेंटेज में देंगे, नकारात्मक फल कितने परसेंटेज में देंगे, वो देखने वो आपको पता चलेगा कि किस भाव में, किस राशि में, नवमांश में क्या स्थिति है, मंगल के कितने अंश हैं। अगर वो उस कुंडली के अंदर मारक है, उनके अंश कम है, बाल अवस्था में, मर्त अवस्था में, तो ज्यादा अच्छा है। षडबल में क्या स्थिति है, किस किस ग्रह के साथ युति बना के रखे और किस ग्रह से दरस्त है, इसके बाद ही पूर्ण रूप से पता चल पाता है कि पस, किस परसेंटेज से वो अच्छे फल देंगे या किस परसेंटेज से वो अपना नेगेटिव फल देंगे। तो दोस्तों सरल तरीके से बताने की कोशिश करी, बताया मिथुन लगन के अंदर मंगल की महादशा का परिणाम क्या होगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।